हेलो दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे लूमनेस 2250 UPS इंवर्टर की रिपेर के बारे में जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यह एक 24 वल्ट यानि डबल वेट्री से आपट होना वाला इंवर्टर है आईए चेक करते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट आ रहा है फिलाल यह आउट्पुट आफ कर रहा है और चारजिंग भी नहीं कर रहा है चेक करते हैं पहले सबसे पहले हम इसकी आउट्पुट चेक करेंगे इन्वेटर मोट पर, यह देखिए हमने आउटपुट शॉकेट पर मल्टीमेटर लगा दिया है, और यह आउटपुट हमारा जीरो शो कर रहा है, यानि कि आउटपुट बिल्कुल नहीं निकाल रहा है, बिल्कुल जिरो, अब इसे मेल लाइन करेंट देकर देखते हैं, मेल लाइन सेंस्टो कर रहा है, इसी करेंटेस न सेंस कर लिए है, भड यह जाइजिंग पर एरो दिखा रहा है, बंद कर दे रहा है, चार्जिंग बेलकुल नहीं हो रही है, किट की सफाइक की बहार निकालेंगे अच्छे साफ करेंगे और उसके बात में इसके किट की जितने भी पेच वगएर हैं सब अच्छे से खोल कर किट को बहार निकाल लेंगे यह देखिए हमने ट्रास्वामर के पेच पगएदा हिट सक पर से खोल लिये हैं अब जो बॉडी में पेच कसे हुए है किट जिस पर कसी हुई है वो खोलेंगे और उसके बार जितने भी जैक लगे हुए है किट में वो सारे निकालेंगे अच्छे से ताकि कोई वाय बगार न टूटे और हमाई किट अच्छे से बाहर आ जाए कि देखिए अब सारे जैक निकाल देते हैं किट के सारे जैक निकाल लिये हैं सब जैक निकल चुके हैं किट के अब किट को बाहर निकालेंगे अब हम देखते हैं जैसे कि हम लोग देख रहे है यह इस जैक पर यह पिन जली ही मालूम पड़ लही है देखिए इसके पिन जली हुई है पिन जलने के विज़ा से यह प्रॉपर कनेक्ट नहीं हो पा रहा है और आउटपुट हमाई नहीं निकल रही है और उसके अलाबा यह जहां पर हमारा न्यूटल आ रहा है न्यूटल वाला प्रिंट भी हमारा जला हुआ है जिसके विज़ा से ना तो यह आउटपुट निकल ही चारजिंग हो पा रही है यह सही से देखिए से यह हमारे नूटल आ रहा है यहां पर और नूटल हमारा किट में सही से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है यह जो टासम पर मुई आए और दूसर वला यह देखिए यह गर हम सही इसे साफ करें के सोल्ड करदेंगे तो ये पिन हमारी connect हो जायी और हमारे ट्रांसफरमर पिन धेखिये है यह हमने solder कर दिया है अब solder करने से यह होगा कि connect होगा और ट्रांसफरमर माझवाथ सभी काम करेगा अब इस पिन को भी अच्छे साफ कर देते हैं और जो jack में पिन है इसे चेंज करके नहीं लगा देंगे यह हम साफ है कि नहीं पिन लगा देंगे यह देखिए जलीवी पिन है यह कनेक्ट नहीं हो पा रही थी हम इसमें नहीं पिन से रिप्लेस कर देंगे से यह देखिए हम नहीं पिन इसमें लगा दी है अब इ सही से साथ जैक लगा देंगे और किट को अच्छे से टाइट कर देंगे बाग की ट्रांस्वामर की हिट्सिक वगएरा ये भी लगा देंगे इस बात की ध्यान अखेंगे कि लूजिंग बिल्कुल न रहे अब इसे समय है टेस्ट करनेगा हमने इनवर्टर ऑन किया यह बैट्री मोड पर स्टार्ट हो गया अब इसकी आउटपूट चेक किया यह देखिया आउटपूट पर लगाते हैं मीटर यह आउटट 45 वोल्ट डेरा है यानि कि इसने आउटपूट नेकाना शूरू कर दिया ह अब समय है चार्जिंग चेक करनेगा में लाइन से कनेक्ट कर दिया है इसी इसने सेंस कर लिया है अब चार्जिंग में हमारी स्टार्ट होने वाली है यह देखिये चार्जिंग हमारी शुरू हो चुकी है जो पहले एरर अलादा चार्जिंग में वह नहीं है चार्जिंग तो देखा दोस्तो अब इंवेटर हमारा बिल्कुल सही वाक कर रहा है दोस्तो कैसा लागा वीडियो आपको अगर वीडियो आपको पसंद आया हो वीडियो को लाइक कीजिए जाजा ज़्यादा शेय किजिये और माईं किसे कीजिए थेंक यू झाल झाल